श्री केदारनाथ धर्मनिष्ठ हिंदुओं के लिए सबसे पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है। यह मंदाकिनी नदी के मुहाने पर गढ़वाल हिमालय के आश्चर्यजनक पहाड़ी दृश्य के बीच स्थित है। केदार भगवान शिव रक्षक और संहारक का दूसरा नाम है। श्री केदारनाथ मंदिर का शिवलिंग पिरामिड के आकार का है और इसलिए शिव मंदिरों में अद्वितीय है। 4000 ईसा पूर्व के महाभारत युद्ध में शौर्य और वीरता का उत्तम पुष्प 18 दिनों के भीतर युद्ध की ज्वाला में जलकर भस्म हो गया। पांडव ओवर ड्राइव के दोषी थे। उनके पास कोई सम्मान नहीं बचा था और नींद के दौरान बुरे सपने आ रहे थे। यह स्वयं भगवान कृष्ण थे जिन्होंने उन्हें भगवान शिव का आशीर्वाद लेने की सलाह दी थी। प्रकाश के रूप के दर्शन पाकर पांडवों को उनके पापों से मुक्ति मिली। भीम ने गदा लेकर शिव के बैल रूप से युद्ध किया था, इसलिए उन्हें पश्चाताप हुआ। उन्होंने शिव के शरीर की घी से मालिश की। शास्त्रों में वर्णित है कि श्री केदारनाथ जी के दर्शन करने से स्वप्न में भी दुहक नहीं आते। केदारनाथ की यात्रा करने वाला व्यक्ति अपने सभी पापों को छोड़ सकता है। व्यास स्मृति। व्यक्ति अपने शरीर मृत को छोड़कर शिवलोक प्राप्त करता है। महाप्रस्थान यात्रा है जो केदारांचल के लिए जौमेय है। शांति पर्व। केदारखंड में स्नान करने और कृष्ण पक्ष में चतुर्दशी के दिन केदारनाथ मंदिर में दर्शन करने के बाद भक्त अपने सभी पापों से मुक्त हो जाते हैं और स्वर्ग प्राप्त करते हैं। वाणा पुराण। केदार के दर्शन करने और हिमालय तीर्थ में स्नान करने से व्यक्ति को रुद्रलोक प्राप्त होगा। कूर्म पुराण। केदारेश्वर लिंग हिमालय में स्थित है, जो भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। केदारेश्वर लिंग के दर्शन करने के बाद भक्तों को अपने सभी पापों से छुटकारा मिल जाता है। शिव महापुराण। पांडवों ने महाभारत के युद्ध के दौरान गौ हत्या और गुरु हत्या के कारण हुए अपने पापों के लिए व्यास जी से उपाय मांगा था। व्यास जी ने उन्हें प्रायश्चित प्राप्त करने के लिए केदारनाथ जाने के लिए कहा था। स्कंद पुराण।